बात करने के लिए लॉग इन करें www.astrotak.com नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूँ आपके साथ शेलेंद्रुपांडे हर व्यक्ति अपने आप में अनूठा होता है अलग होता है और हर व्यक्ति के अंदर कोई न कोई विसिष्टता जरूर पाई जाती है और अगर किसी व्यक्ति के अंदर खास बात को हम जानना चाहें उसकी विशेषता को हम जानना चाहें तो उसकी कुंडली देख करके हम जान सकते हैं कि उसके अंदर विशिषता कौन सी है चालचक्र में आज बात करेंगे कि आप अपनी शक्ती को अपने विशेश गुण को कैसे पहचान सकते हैं और उसका प्रियोक करके जीवन में बड़ी सफलता कैसे पा सकते हैं अब जानते हैं कि हर व्यक्ती के अंदर ऐसी कौन सी खास बात होती है जिससे वो व्यक्ती भाग्यवान बन सकता है भागिशाली बन सकता है देखिए हर व्यक्ती पांच तत्व से और नौ ग्रह से नियंतरत होता है हर व्यक्ती की जो हम कुंडली बनाते हैं उसमें देखते हैं कि पांच तत्व की स्थिती क्या है और उसकी कुंडली में नौ ग्रहों की स्थिती क्या है हर तत्व की एक विशेष्टा होती है जैसे जल तत्व का जो व्यक्ति होगा वो बड़ा भावुक बड़ा इमोशनल होगा पृत्वी तत्व का जो व्यक्ति होगा वो पैसे के पीछे भागने वाला बहुत मटिरियलिस्टिक होगा तो हर तत्व की अपनी एक विशेष्टा होती है और जब यही तत्व प्रधान हो जाता है तो व्यक्ति के अंदर खास बात पैदा हो जाती है अगर केवल ग्रहों का साथ हो तो व्यक्ति परिश्रम से खास बनने की कोशिश करता है आपका मंगल बड़ा अच्छा है तो आप बड़ी मेहनत करेंगे अपने जीवन में साहस के लिए अपने जीवन में शौरय के लिए और अपने जीवन में आत्मविश्वास के लिए लेकिन अगर केवल तत्वों का साथ हो तो व्यक्ति खास इस्थितियों में जन्म तो लेता है लेकिन उसका प्रियोग नहीं कर पाता आपकी कुंडली में फायर एलिमेंट लीड कर गया आप किसी ऐसे परिवार में पैदा हुए जिस परिवार के लोग आर्मी में हैं फेवर में होती हैं लेकिन आप उन इस्थितियों का फाइदा नहीं उठा पाते अगर व्यक्ति के अंदर खास बात हो और साथ में ग्रहों का साथ मिल जाए तो व्यक्ति अपनी विशेशता से महान बन जाता है कहने का मतलब यह है कि ग्रह भी मजबूत हो और जो कुंदली के तत्व हैं वो भी मजबूत हो जाएं तो व्यक्ति अपने गुणों में विशेश होता है और अपनी विशेशता से महान बन जाता है बिना किसी खास बात या विशेशता से किसी व्यक्ति का जन्म नहीं होता हर व्यक्ति के अंदर कोई नो कोई विशेश गुण जरूर होता है इसलिए हर व्यक्ति को अपनी विशेशता पहचानने का प्रयास जरूर करना चाहिए आप ये नहीं कह सकते कि अरे वो बड़ा दुबला है बड़ा बीमार रहता है उसके अंदर कोई खास बात नहीं है खास बात है लेकिन वो छुपी हुई है हर पत्थर के अंदर मूर्ती है लेकिन पत्थर के ऊपर से जो फाल्टू तुकड़े हैं वो काट करके हटाने पड़ेंगे तब ही पत्थर के अंदर से मूर्ती निकल पाएगी इसलिए हर व्यक्ति के अंदर विशेष्टा है लेकिन उसे अपनी विशेष्टा को पहचानना होगा उसका प्रियोग करना होगा तब जाकर के वो जीवन में विशेष और महान बन सकता है अब हम ये जानते हैं कि ये कैसे जानेंगे हम कि हमारे अंदर कौन सी खास बात है हमारे अंदर कौन सा गुण है अभिने का गुण है बोलने का गुण है लिखने का गुण है या चिकित्सा का गुण है healing quality है कौन सा विशेश गुण है आपके अंदर ये कैसे जानेंगे देखिए अपनी कुंडली का या हस्त रेखाओं का गंभीर अध्यन और विशलेशन करवाईए आपकी कुंडली गंभीरता से देख करके ये जाना जा सकता है कि आपके जीवन में विशेश क्या है या आपके हाथ की रेखाओं को देख करके जाना जा सकता है कि आपके जीवन में विशेश क्या है तो अपने हाथ की रेखाओं को देख करके और कुंडली को देख करके आप जानिये कि आपका जीवन किस दिशा की तरफ जा रहा है अपनी प्रविर्तियों और आदतों को देखिए आपकी आदतें क्या हैं? पढ़ना पसंद है आपको, लिखना पसंद है आपको, ध्यान करना पसंद है आपको आपकी जो आदतें हैं वो इशारा करती हैं कि आप किस तरफ जा रहे हैं? आप अपने मन को समझ सकते हैं अपनी आज़तों के हिसाब से क्योंकि जैसा आपका मन होता है तकरीबन वैसी ही आपकी आज़तें भी होती है आपका पसंदीदा रंग क्या है आप कौन सा खाना पसंद करते हैं ये भी बताता है कि आप अपने किस गुण के कारण खास बन सकते हैं, यानि आपको जो कलर पसंद है, जैसे माल लिए आपको पीला रंग पसंद है, अगर आपको पीला बहुत पसंद है, तो इस बात को मानिए कि आपके अंदर धार्मिक, अध्यात्मिक और ग्यान के गुण जरूर होंगे, क्या खाते हैं, तीखा खाते हैं, आत्मविश्वास बहुत तेज होगा, इस्प्रिचुलिटी हो सकती है, तो आपका भोजन, आपका रंग, आपके लिए बहुत कुछ बता सकता है, जो गुण या ज्यान आपको बिना किशी मेहनत के मिला है, वो भी आपको खास बना सकता है, बहुत सारे बच्चे बच्पन से ही गाना गाने लगते हैं बढ़िया गाना गाते हैं क्यों क्यों क्योंकि पूर्व जन्म में अभ्यास किया है और इस जन्म में आके गाना गा रहे हैं यानि इस जन्म में वो गुण आपका प्रधान हो जाएगा अगर आपका जुकाव किसी विशेश उपलब्धी की ओर है और उसको पाने में मुश्किल आ रही है तो उसको पाने के बाद भी आप खास बन सकते हैं स्वामी विवेकानंद कहते हैं कि जिस कारे को करने में बाधा ना आए इसका मतलब है कि आप सही रास्ते पे नहीं चल रहे हैं इसलिए कोई आपकी इक्षा है उसको पूरा करने में बड़ी बाधा रही है तो इसका मतलब वो काम जब आप पूरा कर लेंगे तो आप जीवन में विशेश बन जाएंगे हर ग्रह अपने गुडों के हिसाब से आदमी को विशिष्ट या विशेश बनाता है कैसे बनाता है क्या ताकत होती है अगर हम सूर्य की बात करें तो सूर्य जो है ये साशन का राजनीती का और नेत्रित्व का खास गुड देता है सूर्य मतलब लीडर, लीड करने वाला या एड्मिनिस्ट्रेट करने वाला चंद्रमा जो है ये कला, शिकित्सा, जन कल्यान और साशन की शक्षियत देता है चंद्रमा क्रियेटिव भी बनाता है कलावाले पार्ट पे चंद्रमा क्रियेटिविटी भी अंदर पैदा करता है मंगल का गुण होता है मंगल जो गुण देता है वो होता है शौरिय, साहस, टेकनलोजी और नया काम करने की ताकत ये जो शक्ती है, उर्जा है, पावर है ये मंगल के पास बहुत होती है तो जब मंगल अपना गुण देता है तो आदमी बहुत शक्तिशाली होता है बुद्ध की बात करें बुद्ध जो है, ये वारी, प्रकhrता, चालाकी और धूर्टता की शक्ति देता है बुद्ध जो है वो वाड़ी बहुत अच्छी करता है दिमाग को बहुत शार्प करता है आदमी बहुत चालाख होता है लेकिन बुद्ध वाले कभी-कभी धूर्त भी हो जाते हैं ये गुण भी बुद्ध देता है ब्रहस्पती की बात करें ब्रहस्पती जो है वो ज्यान, वैराग्य, धर्म और न्याय का गुण देते हैं ब्रहस्पती खाने का भी गुण देते हैं ब्रहस्पती वाले खाते भी बहुत है शुक्र की बात करें शुक्र जो है ये सौंदर्य, वैभव, मान-सम्मान और इस्सा का गुण व्यक्ति को प्रदान करवाते हैं शनी जो है ये अनुशाशन नियाय व्यवस्था लोगों की चिंता करने की आदत ऐसा गुण शनी प्रदान करता है शनी जनता के दुख से दुखी होने वाला भी व्यक्ति आपको बनाता है लेकिन कभी-कभी इसके अंदर आप राध वाले गुण भी आ जाते हैं राहू केतु जो आपको गुण दे सकते हैं वो एक तो है अभिनय रूप बदलने की जो शमता है वो राहू केतु के पास बड़ी अच्छे पाई जाती है संचार यानि कम्यूनिकेशन गुप्तचर जासूस नए अनुसंधान और श अपनी खासियत को ताकत को कैसे निखा रहें कैसे आपको सफलता मिले अपने गुण को कैसे मजबूत करें देखिए अगर ग्रह की नकारातमक्ता प्रभावशाली है अगर ग्रह आपको निगेटिव गुण दे रहा है तो उस ग्रह को छोड़ने का प्रयास करें उस ग्रह क के स्वभाव को छोड़ें उसके लिए मंतर जपें उसके लिए दान करें ताकि ग्रह का जो निगेटिव गुड है वो आपके अंदर कम हो जाए अगर ग्रह आपके सकारात्मक ताकत दे रहे हैं आपको अच्छा गुड दे रहे हैं तो उस ग्रह को बलवान करें और उसके हिस तो काम को और भी मन लगाके और भी तेजी से और भी मेनत से करें तो आपके लिए बढ़िया होगा नित्य प्रातह रोज सवेरे नवोदित सूर्य को उगते हुए सूर्य को सादा जल अर्पित करें ये बहुत जरूरी है हर तरह के ग्रह को ये मजबूत बना देता है और रोज सवेरे अपने माता पिता के चरण का इसपर्श कीजिए और अपने सर पर उनसे आशिरवाद लीजिए उनसे कहिए कि आपके सर पर हाथ रख करके आपको आशिरवाद दे अगर आप ऐसा करेंगे तो आपके अंदर की जो शुबता है वो बढ़ेगी आपके अंदर की जो विशेषता है वो बहतर होती चली जाएगी